नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में टेंथ के बाद ट्वेल्थ में बहुत सारे बच्चे साइंस ऑप्ट करते हैं और उसमें से PCB में पढ़ाई करते हैं, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। उनका ड्रीम होता है डॉक्टर बनना। लेकिन अगर mbbs नहीं करें तो उनके पास क्या ऑप्शंस हैं? बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूजन में रहते हैं, बात करते हैं कि सर अगर mbbs नहीं कर पाए तो PCB में बहुत सारे, बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हैं। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। जिन छात्रों ने 12th PCB से की है उनके पास mbbs के अलावा बहुत सारे कोर्सेज हैं, जिनमें medical courses भी हैं, पैरामेडिकल कोर्सेज भी हैं, इसके अलावा भी वेटनरी, एग्रीकल्चर, जनरल टाइप के कोर्सेज भी हैं जिसमें पढ़ाई करके वो एक अच्छा करियर बना सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से कोर्सेज हैं जो mbbs के अलावा हैं और जिनमें अच्छा फ्यूचर है। साथ ही हम ये भी बताएंगे कि जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कौन से कोर्सेज अच्छे हैं, जो ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोर्सेज कौन से अच्छे हैं, और आपके घर की कंडीशन के हिसाब से आपको कौन से कोर्स डिसाइड करना चाहिए, इसकी चर्चा भी हम इस वीडियो में करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं mbbs की। जो छात्र PCB से 12th करते हैं उनका एक ही सपना होता है mbbs करना। लेकिन आपको पता है हमारे देश में हर साल 20-22 लाख mbbs के लिए नीट की तैयारी करते हैं, लेकिन सिलेक्शन कितना का होता है? हार्डली 1 लाख। उसमें से भी पैंतालीस पचास हज़ार गवर्नमेंट सीटें हैं और इतनी ही सीटें करीब प्राइवेट कॉलेजेज में हैं। तो अगर आपका नीट का स्कोर छः सौ, साढ़े छः सौ के ऊपर है आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, और अगर इसके नीचे आपका स्कोर है और घर की कंडीशन अच्छी है तो आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, इसमें दोबारा सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोनों ही कंडीशन आपके फेवर में नहीं है, आपके घर की कंडीशन भी अच्छी नहीं है और गवर्नमेंट कॉलेज भी नहीं मिला, तो आपको क्या करना चाहिए दोस्तों? उसके लिए आप BDS कर सकते हैं, बैचलर ऑफ Dental सर्जरी। आजकल दांतों का बड़ा अच्छा, कई लोगों के क्लिनिक खुले हैं, बढ़िया क्लिनिक चलते हैं, तो आप BDS का ऑप्ट कर सकते हैं। कोशिश करो कि BDS गवर्नमेंट कॉलेज से करें, लेकिन अगर आपका प्राइवेट में हो रहा है, घर वाले आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप प्राइवेट से भी BDS कर सकते हैं। इसके अलावा कोर्स है आयुर्वेदा का, आपने नाम सुना होगा BAMS, ये कोर्स भी काफ़ी चल रहा है और आने वाले समय में जिस तरह से गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं इस कोर्स का स्कोप बढ़ने वाला है। तो BAMS में अगर आपका एडमिशन हो रहा है तो ये भी ऑप्शन बुरा नहीं है, आपको एडमिशन ले लेना चाहिए। इसके बाद आता है BHMS यानी बैचलर ऑफ होम्योपैथी। होम्योपैथी का स्कोप एवरग्रीन है, न कम न ज़्यादा, लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में BHMS करने का मौका मिल रहा है तो मेरा विचार ये है आपको ये कोर्स करना चाहिए। इन सब कोर्सेज की का Duration साढ़े पाँच साल का होता है, mbbs का भी साढ़े पाँच साल का होता है, तो आप ये कोई भी कोर्स ऑप्ट कर सकते हैं।
अगर आप मेरिट में और भी नीचे हैं लेकिन मेडिकल डॉ-, आपको डॉक्टर नाम लगाना ही है, कुछ और ऑप्शंस भी हैं, जैसे जि-, जो छात्र उर्दू भाषा जानते हैं उनके लिए एक कोर्स है B U M S, bachelor of Unani medicine and surgery. इसी तरह आजकल योगा और नेचुरोपैथी का स्कोप बढ़ता जा रहा है, तो अगर आपका उधर इंटरेस्ट है तो आप B N Y S course कर सकते हैं, bachelor of naturopathy and yogic sciences. इसी तरह आप सिद्धा में भी आजकल थोड़ा सा लोगों का रुझान बढ़ने लगा है, तो आप बी एस एम एस यानी bachelor of Siddha medicine and surgery भी कर सकते हैं। ये तीनों कोर्सेज हर जगह अवेलेबल नहीं है, लेकिन आपको डॉक्टर बनना ही है तो ये ऑप्शंस ऐसे हैं जो आप सेकंड या थर्ड फेज़ में रख सकते हैं, आप ये कोर्स कर सकते हैं। अगर आप ये कोर्स कहीं भी एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं, चाहे घर की कंडीशन के हिसाब से या मेरिट में ऊपर नहीं आने की वजह से, तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, कोर्सेज और भी हैं। जैसे आप बी पी एच कर सकते हैं, bachelor of public health, B P T, bachelor of physiotherapy, काफ़ी स्कोप है बैचलर बी पी टी का, और हर हॉस्पिटल में बी पी टी लगाए जाते हैं, कई खुद भी घर में भी क्लिनिक लेकर बैठे हुए हैं, आप उधर भी जा सकते हैं। इस तरह से आप bfarma कर सकते हैं, और bfarma के बाद दो ऑप्शन है, आप या तो आप एम आर बन सकते हैं या mfarma करके कोई अच्छी एम एन सी जो मेडिकल की कंपनी है वो ज्वाइन कर सकते हैं। ये तीनों ही कोर्सेज चार साल के हैं। इसके अलावा बहुत सारे बैचलर कोर्सेज भी हैं, जैसे bachelor of nursing, bachelor of radiology, bachelor of forensic sciences, बहुत सारे कोर्सेज हैं। लेकिन इन पैरामेडिकल कोर्सेज में आप नाम के आगे डॉक्टर नहीं लगा सकते, लेकिन आप इनडायरेक्टली एक मेडिकल लाइन में आप बने रहते हैं। एक और ऑप्शन भी है, अगर आप डॉक्टर बनना ही है तो आप वेटनरी डॉक्टर बन सकते हैं। इसके लिए आपको BVSc करना पड़ेगा, बैचलर ऑफ वेटनरी साइंसेज। ये भी साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है और जनरली वेटनरी यूनिवर्सिटीज अलग से होती हैं या किसी Agri-, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में वेटनरी कॉलेजेस होते हैं। BVSc करने के बाद आप वेटनरी डॉक्टर बन जाते हैं, जिसमें शहरों में पेट एनिमल्स का इलाज करते हैं और गांव में जिनकी पोस्टिंग, इसमें स्टेट गवर्नमेंट में बहुत सारी पोस्टें निकलती रहती हैं, तो गांव में जो, जो कैटल्स हैं, पशु हैं, उनके ट्रीटमेंट में वेटनरी डॉक्टर बहुत रोल प्ले करते हैं। आज हमारे देश की इकोनॉमी है उसमें वेटनरी काफ़ी रोल है। तो दो ऑप्शन है, या तो आप BVSc करके डॉक्टर बन जाइए या MVSc और PhD करके आप फैकल्टी बन सकते हैं। और वेटनरी के लिए बहुत बड़ा institute I V R I, Indian veterinary research institute, Izzat Nagar Bareilly UP में है। इसके अलावा भी बहुत सारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में वेटनरी में BVSc कराई जाती है। अगर आप वहाँ भी नहीं कर पाते हैं, इसके लिए अलग से टेस्ट होता है, अगर आप वहाँ भी सक्सेस नहीं होते हैं तो तीसरा ऑप्शन आपके पास है एग्रीकल्चर कोर्सेज। दोस्तों आपको पता ही है आजकल एग्रीकल्चर का स्कोप बढ़ता ही चला जा रहा है, तो आप B.Sc एग्रीकल्चर कर सकते हैं, B.Sc हॉर्टिकल्चर कर सकते हैं, लड़कियाँ हैं वो बीएससी कम्युनिटी साइंस यानी होम साइंस भी कर सकती हैं और आप बीएफएससी यानी बैचलर इन फिशरी साइंस भी कर सकते हैं। जो लोग मुंबई वगैरह कोस्टल एरियाज में रहते हैं, फिशरीज में स्टडी करना चाहते हैं, बीएफएससी कर सकते हैं। ये सारे कोर्सेज एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में होते हैं और एग्रीकल्चर से बैचलर करने के बाद बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप कृषि अधिकारी बन सकते हैं, सहायक कृषि अधिकारी बन सकते हैं, बैंक में कृषि अधिकारी बन सकते हैं जो अलग से एक पोस्ट केवल एजी वालों के लिए होती है। सिविल सर्विसेज में आप जा सकते हैं। अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर करने के बाद में एमएससी या पीएचडी करते हैं, आप फैकल्टी बन सकते हैं, कृषि वैज्ञानिक बन सकते हैं, कृषि अधिकारी बन, कृषि अनुसंधान अधिकारी बन सकते हैं, बीज बीज अधिकारी बन सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन एग्रीकल्चर में जिसके अलग से वीडियो मैं ऑलरेडी लोड कर चुका हूँ, अगर आप चाहेंगे तो मैं दे दूँगा। दोस्तों बी PCB करने वाले टेक्नोलॉजी में भी जा सकते हैं, यानी बीटेक बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हैं, बीटेक फूड टेक्नोलॉजी कर सकते हैं। ये दोनों कोर्सेज भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में अवेलेबल हैं और इन सब का Duration चार साल का होता है। चाहे बीएससी एग्रीकल्चर करें आप, चाहे बीटेक करें, चार साल का Duration करके आप एक अच्छा करियर बना सकते हैं। अगर यहाँ भी नहीं चाहते हैं, आप एक जनरल स्टूडेंट हैं, एक एवरेज स्टूडेंट हैं, घर छोड़कर भी नहीं जा सकते हैं, सिंपल सा आप बीएससी कर लीजिए, बीएससी बायोलॉजी और बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी। दोनों में फ़र्क क्या है, जिनको कंपटीशन की तैयारी करनी है, आगे नहीं पढ़ना, उनको बीएससी जनरल करनी चाहिए, सिर्फ बीएससी बायोलॉजी। और जिनको हायर स्टडी करके अपना करियर एकेडमिक में बनाना है, उनको बीएससी ऑनर्स करनी चाहिए। ऑनर्स में क्या होता है, जिस सब्जेक्ट से आप ऑनर्स करेंगे, मान लो बीएससी बॉटनी से आपने ऑनर्स किया है तो आपको बॉटनी के कई स्पेसिफिक कोर्सेज पढ़ने पड़ेंगे। लेकिन सिंपल अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो आपको chemistry biology physics chemistry biology वगैरह पढ़ने पड़ेंगे। सिंपल बीएससी करने का एक फ़ायदा ये भी है कि आप नीट की तैयारी दोबारा भी कर सकते हैं, क्योंकि बीएससी के फर्स्ट ईयर में करीब करीब वही चीज़ें आती हैं जो आप नीट में पढ़ते हैं। इसके अलावा और भी ऑप्शंस हैं, आप बीबीए करके एमबीए करके मैनेजमेंट साइड में जा सकते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी बीसीए भी बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स को लाइक अलाउ करती हैं, तो आप बीसीए एमसीए करके कंप्यूटर साइंस में भी जा सकते हैं। कंप्यूटर के स्कोप भी ठीक ठाक हैं आजकल। इसके अलावा कुछ इस बीएससी लेवल पर स्पेसिफिक कोर्सेज भी हैं, जैसे एनवायरमेंटल साइंसेज, माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, ये कोर्सेज भी कर सकते हैं। ये सारे बीएससी कोर्सेज तीन साल के हैं और इसके बाद आप या तो कंपटीशन तैयारी कीजिए या हायर स्टडीज़ कर सकते हैं, एमएससी पीएचडी वगैरह कर सकते हैं। तो दोस्तों ध्यान रहें, कोशिश करें आप mbbs करना है या और भी medical courses करने हैं, आप गवर्नमेंट कॉलेज में ऑप्ट कीजिए, आप अच्छी तैयारी कीजिए ताकि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। लेकिन अगर आपके घर की कंडीशन अच्छी है तो प्राइवेट का ऑप्शन भी बुरा नहीं है, क्योंकि बैचलर डिग्री आपको कहीं से भी करें, मास्टर्स वगैरह में फिर भी थोड़ा देखा जाता है, अल्टीमेटली डॉक्टर बनना है या आपको और भी डिग्री करनी है तो आपको अफोर्डेबल हो तो आपको करना चाहिए।
अगर आप मेडिकल डॉक्टर नहीं बन बन पा रहे हैं, पैरामेडिकल में आपका जाने की इच्छा नहीं है, तो एग्रीकल्चर का भी एक अच्छा ऑप्शन है, वहाँ भी एक आप अच्छा करियर बना सकते हैं। इसी तरह अगर आप वहाँ भी नहीं जाना चाहते हैं, घर ही नहीं छोड़ना चाहते हैं, आप सिंपल कोर्सेज कीजिए और लंबा प्लान कीजिए। दो तरह का प्लान कीजिए, या तो कॉम्पिटिशन तैयारी के लिए या हायर स्टडीज़ के लिए। और फ्यूचर बहुत अच्छा है, PCB बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं, तो ऑल द बेस्ट। और अगले वीडियो में हम बताएंगे आपको कि अगर आप डिग्री कोर्सेज नहीं करना चाहते हैं तो कई सारे डिप्लोमा कोर्सेज भी हैं जो PCB 12th करने के बाद कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। All the best, good luck.